हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम है Goal2 Success एंड इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं टॉप फिफ्टी जो आपके कॉन्सेप्ट हैं, आपके जो सिलेबस में जितने भी थिंकर्स हैं इनके द्वारा जो भी कॉन्सेप्ट अवधारणाएँ दी गई हैं उनसे रिलेटेड इस वीडियो में बात होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करें तो प्रस्थिति अनियमितता का जो कॉन्सेप्ट है या अवधारणा है किसने दी है? जी लेस्की ने दी है, ठीक है। नेक्स्ट है कॉन्सेप्ट संरचनात्मक प्रकारवाद की अवधारणा रेडक्लिफ ब्राउन की है। संरचनात्मक प्रकारवाद की अवधारणा रेडक्लिफ ब्राउन। थर्ड है बहुल भूमिका, मर्टन का कॉन्सेप्ट है। मर्टन से रिलेटेड आपका प्रस्थिति, यानी अगर हम बात करें स्टेटस सेट यानी प्रस्थिति सकुल की, ठीक है, मल्टीपल रोल हो जाएगा उसमें आपका। आ, ऐसी ही रिलेटेड और भी मर्टन के द्वारा कॉन्सेप्ट दिए गए। इसके अलावा लर्नर हो गया, ठीक है, लर्नर और भी कई सारे के, जैसे कि आपका गॉफमैन का हो गया, ठीक है, और जो मीड का है भूमिका, जो उनका था भूमिका ग्रहण का, ठीक है, भूमिका निर्वहन का कॉन्सेप्ट जो मीड ने दिया था, ये सब क्या है, ठीक है। इससे रिलेटेड वीडियोज़ आप को प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर हो गया बहुल भूमिका, ठीक है, एक बहुल प्रस्तुति भी होती है और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं कौन आपको स्टेटमेंट के तौर पर दिया जाएगा, ठीक है, आपको उसमें ऑप्शंस पे दे दिया दे दिया जाएगा ये बहुल भूमिका है, प्रस्तुति सकुल है, क्या है, ठीक है, तो आपको वहाँ पर समझा बताना होगा। तो उस स्टेटमेंट को आप जब तक आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा कि बहुल भूमिका क्या है, आप नहीं बता सकते। तो अगर आपने वो वीडियो कॉन्सेप्ट वाली नहीं देखी है, स्टेटर स्टेटस एंड अ रोल वाला एक करके है, आपको मिलेगी वीडियो, दो तीन है वीडियो, तो उनको अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बहुल भूमिका का जो अवधारणा है किसने दी है, मर्टन ने दी है। फोर्थ कॉन्सेप्ट जो है प्रकारात्मक अपरिहार्यता, तो ये कॉन्सेप्ट किसका हो जाएगा, मैलिनवस्की का, ठीक है, मैलिनवस्की का प्रकार प्रकारात्मक अपरिहार्यता का कॉन्सेप्ट है। फिफ्थ नंबर का जो कॉन्सेप्ट है वो है भूमिका ग्रहण, जो कि मीड का है, एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है। सिक्स्थ नंबर पे बात करें तो सार्वभौमिक प्रकारवाद की अवधारणा है जिसको दिया है मैलिनवस्की ने। प्रकारात्मक एकता रेडक्लिफ ब्राउन की है, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस मैचिंग में भी आपको देखने को मिलेंगे, अगर आपने पिछले साल के जो पेपर्स हैं उनको देखा है तो आप लोगों को पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट है भूमिका संरचना, तो ये कॉन्सेप्ट लिंटन का हो जाएगा। भूमिका रिपोर्टर क्या है, मर्टन का है, ठीक है। भूमिका रिपोर्टर क्या है, उस जो आप वीडियोस देखेंगे पहले वाले जिसमें स्टेटस एंड रोल से रिलेटेड वीडियोस हैं उनके बारे में कॉन्सेप्ट को क्लियर किया गया है, तो उसमें भूमिका रिपोर्टर के बारे में बताया गया है। तो ये किसकी अवधारणा है, मर्टन की है।
नेक्स्ट है सांस्कृतिक क्षेत्र, तो ये आपका हो जाएगा क्लार्क विस्लर का कॉन्सेप्ट, ठीक है। सांस्कृतिक क्षेत्र की अवधारणा किसने दी है? क्लार्क विस्लर ने। नेक्स्ट है सामाजिक दूरी, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है। तो सामाजिक दूरी का जो अवधारणा है ये बोगार्डस और सीमेल ने दी है। बोगार्डस एंड सीमेल ने सामाजिक दूरी का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। एंड इस वीडियो में बात करें तो हम लोग टॉप फिफ्टी जो कॉन्सेप्ट है उनके बारे में बात करेंगे और इसी से रिलेटेड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड दो तीन और मे बी दो तीन में वीडियो में कवर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये वीडियो देखने के बाद इसको याद कर लेना है, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दस पंद्रह मिनट में आराम से याद हो जाएगा, तो अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है सिप एक कॉन्सेप्ट है, ये किसने दिया हुआ है? जीपी मर्डॉक का है, ठीक है। सिप जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया हुआ है? जीपी मर्डॉक का है। नेक्स्ट है पंथ निरपेक्ष समाज, ये किसका है? हॉवर्ड बेकर का। पंथ निरपेक्ष जो समाज है वो किसका है? हॉवर्ड बेकर का है। पंथ की बात करें तो ये स्टोइच ने दिया हुआ है, ठीक है। स्टोइच की पंथ की अवधारणा केवल पंथ की है, स्टोइच की, और जो पंथ निरपेक्ष समाज है वो हॉवर्ड बेकर की है। नेक्स्ट है सामाजिक प्रस्थिति का जो मापक पैमाना है ये किसने दिया हुआ है? चौपिन ने, ठीक है। सामाजिक प्रस्थिति का मापक पैमाना चौपिन ने दिया हुआ है। नेक्स्ट प्रायोजित गतिशीलता का कॉन्सेप्ट टर्नर का, प्रायोजित गतिशीलता की जो अवधारणा है वो टर्नर की दी हुई है। ग्राम नगरीकरण गोल्पिन का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया है। ग्राम नगरीकरण की जो अवधारणा है वो किसने दी हुई है? गोल्पिन ने दी हुई है ग्राम नगरीकरण की अवधारणा। नेक्स्ट ये भी इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ चुका है, ग्राम नगर नैरंत्य या सातत्य, रॉबर्ट रेड, रेडफील्ड होगा, ठीक है। यहाँ पर ये ठीक कर लीजिएगा, ये रेडफील्ड है, ठीक है, रेडक्लिफ नहीं होगा, एक्चुअली मैंने नहीं टाइप किया है, भाई से करवाया है, ठीक है। तो ये रेडफील्ड है, ठीक है, देख लीजिएगा, रॉबर्ट रेडफील्ड का ये कॉन्सेप्ट है ग्राम नगर नैरंत्य या सातत्य की, ठीक है। नेक्स्ट है तना परिवार, ये किसका हो जाएगा? लीपले। तना परिवार की जो अवधारणा है वो किसने दी हुई है? लीपले ने दी हुई है। आत्मावाद का जो कॉन्सेप्ट है टाइलर का है, ठीक है। धर्म का आत्मावाद का जो सिद्धांत है वो किसने दिया हुआ है? टाइलर का, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। टाइलर की संस्कृति की जो डिफिनेशन है, जो कि पहली वैज्ञानिक परिभाषा मानी जाती है, ठीक है, ये इसको देख लीजिएगा, आपको पहले भी बताया जा चुका है, ठीक है, और एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। टाइलर का जो कॉन्सेप्ट हो गया आपका आत्मावाद की अवधारणा। नेक्स्ट है एक रेखीय उद्विकास सिद्धांत की बात किसने किसने की है, ठीक है। एक रेखीय उद्विकास सिद्धांत के समर्थक की बात करें या अवधारणा किसने किसने दी है, तो कॉम्ट ने दी है, ठीक है, ये कॉम्ट है, देख लीजिएगा, कॉम्ट, मॉर्गन, स्पेंसर और हॉब हाउस ने, ठीक है।
Comte, Morgan, Spencer and Hobhouse ने दिया हुआ है। नेक्स्ट है सभ्यता का चक्रीय सिद्धांत, ठीक है, सभ्यता का चक्रीय सिद्धांत ओसवाल्ड स्पेंगलर ने दिया हुआ है। और ये है क्या, आपको पहले वाले अगर आप लोगों डेली वीडियोस आप लोग देखते हैं, पहले वाली जितनी भी वीडियोस आपने देखी होगी तो बताया गया है कि सभ्यता का चक्रीय सिद्धांत में इस इन्होंने क्या बात की है। तो ये ऑसफोर्ड ऑसवाल्ड स्पेंगलर का हो जाएगा। नेक्स्ट है सांस्कृतिक सापेक्षवाद, हर्शकोविट्स का हो जाएगा, ठीक है। सांस्कृतिक सापेक्षवाद का कॉन्सेप्ट किसका है, हर्शकोविट्स का हो जाएगा। ऑफिस एंड स्टेशन का कॉन्सेप्ट हो जाएगा आपका किंग्सले डेविस, ठीक है। कार्यालय करके भी है इनका कॉन्सेप्ट किसका है, किंग्सले डेविस का है। तो ये याद रखिएगा, ऑफिस एंड स्टेशन की जो अवधारणा है किंग्सले डेविस ने दी है। नेक्स्ट है विज्ञान का स्तरीकरण, ठीक है, विज्ञान का स्तरीकरण, तो ये अवधारणा किसने दी हुई है, अगस्त कॉम्ट ने, ठीक है, अगस्त कॉम्ट ने विज्ञान का स्तरीकरण की अवधारणा दी है। नेक्स्ट जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत माल्थस का है, जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत माल्थस का। पारिश्रमिक का लौह नियम माल्थस का है, पारिश्रमिक लौह नियम की ये जो अवधारणा है माल्थस ने दी है। नेक्स्ट सामाजिक परिवर्तन के प्रतिमान मैकेवर का है, सामाजिक परिवर्तन के प्रतिमान की अवधारणा किसने दी हुई है, मैकेवर एंड पेज ने। नेक्स्ट है वर्ग की सांस्कृतिक अवधारणा, ठीक है, क्लास की सांस्कृतिक अवधारणा किसने दी है, लेपियर ने दी हुई है, जिन्सबर्ग ने और ओपलर ने, ठीक है, लेपियर, जिन्सबर्ग एंड ओपलर ने वर्ग की सांस्कृतिक अवधारणा दी हुई है। थर्टी कॉन्सेप्ट नंबर पर देखिए तो सांस्कृतिक लय का सिद्धांत ओपलर ने दिया हुआ है, सांस्कृतिक लय का सिद्धांत आपका ओपलर हो गया। निकटता विगमन का जो अवधारणा है वो मॉर्गन मैकलेनन ने दी है। नेक्स्ट बंधुत्व संबोधन की अवधारणा मॉर्गन की हो जाएगी। सामाजिक वर्ण स्पेंसर, याद रखिएगा सामाजिक वर्ण का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया हुआ है, स्पेंसर ने, एग्जाम में पूछा गया है। प्राकृतिक वर्ण डार्विन का है, याद रखिएगा प्राकृतिक वर्ण या प्राणी शास्त्रीय अवधारणा डार्विन की हो जाएगी और जो सामाजिक वर्ण है ये स्पेंसर का हो जाएगा। अस्तित्व के लिए संघर्ष की बात करें तो ये आपका डार्विन हो जाएगा, ठीक है। अस्तित्व के लिए संघर्ष की जो अवधारणा है वो किसने दी हुई है, डार्विन ने दी है। और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखिए तो पित्त सत्तात्मक परिवार, तो आपकी ये पित्त सत्तात्मक परिवार की जो अवधारणा है वो अरस्तु और बात करें ले हेनरी मैन, ठीक है, हेनरी मैन ने, ठीक है, ये है, है, ठीक है, हेनरी मैन हो जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है, हेनरी मैन ने दी हुई है, ठीक है, पित्त सत्तात्मक परिवार की अवधारणा। लोकतांत्रिक और सत्तावादी नियंत्रण, ठीक है, नियंत्रण के दो टाइप, लोकतांत्रिक या सत्तावादी नियंत्रण ऐसे भी पूछ सकते हैं। तो ये अवधारणा किसने दी हुई है, लेपियर ने दी हुई है। सकारात्मक और नकारात्मक नियंत्रण की अवधारणा किसकी हो जाएगी, किम्बॉल यंग की हो जाएगी। चेतन अचेतन नियंत्रण की अवधारणा कूले और बर्नॉट की हो जाएगी, ठीक है, चेतन और अचेतन नियंत्रण की अवधारणा किसने दी हुई है, कूले और बर्नॉट ने दी हुई है। नेक्स्ट है नव उद्विकासवाद, ये लेस्ली वाइट का कॉन्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है, लेस्ली वाइट का कॉन्सेप्ट नव उद्विकासवाद का हो जाएगा।
प्राथमिक समूह मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया, आप लोगों को पता भी होगा किसने दिया हुआ है, कूले की अवधारणा है प्राथमिक समूह, ठीक है। इड अहम परम परा अहम लिबिडो, ये फ्रायड का कॉन्सेप्ट हो जाएगा, एग्जाम में पूछा गया है। मिताक्षर कानून विज्ञानेश्वर का हो जाएगा, ये भी एग्जाम में आ चुका है। दाएं भाग जीमूतवाहन हो जाएगा। पंच परंपरा सूत्र आर के मुखर्जी, ये याद रखिएगा, पंच परंपरा सूत्र की बात हो रही है यहाँ पर, ये आर के मुखर्जी की और का कॉन्सेप्ट हो जाएगा। सांस्कृतिक भौतिकवाद, ये मॉर्विन हैरिस की अवधारणा है, सांस्कृतिक भौतिकवाद की अवधारणा मॉर्विन हैरिस ने दी है। हरा और सूखा श्राद्ध, ये टाइलर का हो जाएगा और ये भी एग्जाम में पूछा गया है। हरा और सूखा श्राद्ध क्या है, टाइलर का कॉन्सेप्ट है और ये भी बताया जा चुका है। सांस्कृतिक प्रति सांस्कृतिक प्रतिमान की अवधारणा रूथ बेनेडिक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। और बहुल परंपरा एस सी दुबे, यहाँ पर बहुल परंपरा का कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा गया है, ये एस सी दुबे के द्वारा दिया गया है, ठीक है। प्रकारात्मक पैराडाइम, ये कॉन्सेप्ट किसका हो जाएगा, मर्टन का हो जाएगा, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। तो आई होप फ्रेंड्स ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर ज़रूर करिएगा। एंड आपने अभी तक अगर वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप टाइम बहुत कम बचा है, प्लेलिस्ट में जाइए, करंट अफेयर से रिलेटेड जितने भी आपके वीडियोस आपको दी गई हैं उनको ज़रूर देखिएगा। आपके फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर Sociology के लिए भी वो इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा रिसर्च से रिलेटेड आपको देखना है जो कि आपके फर्स्ट पेपर के लिए वो इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। एंड बुक्स एंड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड और जो महत्वपूर्ण कथन टाइप वाली वीडियोज़ है वो आपको देखनी है, ठीक है। एक पर्टिकुलर थिंकर्स से रिलेटेड वीडियोस आपको मिलेंगी, उसमें कई सारे थिंकर्स दिए हुए हैं और उनसे रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं प्लस जितने भी पूछे गए हैं अभी तक उनसे रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। तो इन सभी वीडियोस को आप लोगों को देखना चाहिए, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.